जैसा बताया कि चार प्रकार के अभिनयों में आंगिक के पश्चात वाचिक वाचिक अभिनय आता है। वाचिक का अर्थ है वाक से होने वाला, वाक वाणी से होने वाला जो अभिनय है, वह वाचिक अभिनय होगा। तो वाचिक अभिनय का स्वरूप बताते हुए सबसे पहले इस अध्याय के अंतर्गत भरत मुनि वाक का स्वरूप बतलाते हैं। यद्यपि जो चौदह अध्याय आज हम लेंगे, तेरह अध्यायों के पश्चात, उसका नाम तो छंदो विधान है। छंदशास्त्र का निरूपण यहाँ से आरंभ होता है, क्योंकि वाचिक अभिनय के अंतर्गत ही शब्द आते हैं, शब्द से, पदों से छंद बनते हैं। तो छंदो विधान भी वाचिक अभिनय के अंतर्गत ही बताया जाता है और अभिनेताओं को, कवियों को छंदस के संबंध में अवश्य ही जानना चाहिए। तो छंदो विधान का निरूपण करने के पहले वाचिक अभिनय के अंतर्गत वाक तत्व का निरूपण करते हैं और इसके पीछे वाक तत्व का जो हमारे मनुष्यों का चिंतन है, सोच है, उसको लेकर के कि वह सृष्टि का आद्य तत्व है, मूल तत्व है। वाक से ही सारी सृष्टि हुई। वागेव विश्वा भुवनानि जज्ञे, यह ऋग्वेद में कहा गया। तो उसी दर्शन का अनुगमन करते हुए भरत मुनि ने कहा कि वाक तो मूल तत्व है। वाचि यत्नस्तु कर्तव्यो नाट्यस्येयं तनु स्मृता। वाक में प्रयत्न अवश्य ही करना चाहिए। यह नाट्य का तनु मतलब शरीर है। नाट्य की संरचना इसी से होती है, क्योंकि वाक या वाचिक अभिनय, उससे नाट्य का जो पाठ है, आलेख है, वह बनता है। कवि जो लिखता है, वह शब्दों में लिखता है, वाणी है। पद्य गद्य जो कुछ भी संवाद नाटक के लिखे जाते हैं, जितने काव्य हैं, वो सब वाक से बनते हैं। अभिनेता जो अभिनय करता है, उनको बोलते हुए वह वाचिक अभिनय है। तो उसी से तो नाट्य की पूरी संरचना, आकार खड़ा होता है, इसलिए नाट्य का शरीर है। अंग नेपथ्य सत्वानी वाक्यार्थम व्यंजयंती ही। और भरत मुनि यह भी कहते हैं कि यह जो चार प्रकार के अभिनय हैं कुल, उसमें से वाचिक अभिनय बाकी तीन अभिनयों का भी आधार है, क्योंकि मूल तत्व ही यह है। जब शब्दों से नहीं बोलते हैं तब भी हम आंगिक या आहार्य या सात्विक अभिनय के द्वारा वाक में जो कहना है उसी को बताते हैं, जो अर्थ है उसी को हम बताते हैं। तो अर्थ हम पताक हस्त करके बताएँ कि रुको रुको, हम ऐसा शब्दों से वैखरी में उच्चारण करके कहें या अभिनेता या अपने जीवन में भी ऐसा हस्त हम करें या ऐसा ऐसा करें। ये सब जो अर्थ के द्योतक व्यापार हैं, शारीरिक आंगिक की चेष्टाएँ हैं आंगिक अभिनय के अंतर्गत, चाहे वे हों चाहे सात्विक अभिनय हो, जिसमें कि अश्रु स्वयं आ जाते हैं, कंठ अवरुद्ध होता है।
इत्यादि सात्विक भावों का अभिनय होता है तो उसमें भी क्रोध है, शोक है, आवेग है, इनके अर्थ व्यंजित होते हैं। तो जितने भी आंगिक, सात्विक और आहार्य अभिनय हैं, वाचिक के अतिरिक्त शेष तीन अभिनय, वो वाक्यार्थ को ही व्यंजित कराते हैं। वाणी में जो कहा जाता है उसी को व्यंजित करते हैं, वाक्य के आशय को ही वो व्यंजित करते हैं। और इसी से सारा वांग्मय, इसी से सारा साहित्य बना है। यही अभिनेता नाटक में ग्रहण करता है, उच्चारण करता है। तीसरे श्लोक में, तीसरी कारिका में, चौदहवें अध्याय में इसीलिए कहते हैं, वांग्मया नीह शास्त्राणि वांग निष्ठानि तथैव च, तस्माद् वाचः परम नास्ति वाग् ही सर्वस्य कारणम। वांग्मय रूप ही सारे शास्त्र हैं, वाणी से बने हुए, वाक से बना हुआ वांग्मय, तो वाणी से बने हुए ही सारे शास्त्र हैं। वाक या वाणी में ही सारे शास्त्र विश्रांत होते हैं, उसी में समाये हुए होते हैं। तस्माद् वाचः परम नास्ति, इसलिए वाणी के परे कुछ भी नहीं है। वाग ही सर्वस्य कारणम, वाणी ही सबका कारण है। हम जो संसार को पहचानते हैं, जानते हैं, व्यवहार करते हैं, वह सब वाणी के ही कारण है। इसलिए हमारे आचार्यों ने शब्द ब्रह्म का दर्शन दिया कि शब्द से ही विवर्तित होता है जगत। अनादि निधनम ब्रह्म शब्द तत्व यदक्षरम विवर्तते अर्थ भावेन प्रक्रिया जगतो यतः। वाक्यपदीयम में भर्तृहरि कहते हैं कि यह जो जगत है यह शब्द ब्रह्म का विवर्त है, क्योंकि वाणी से ही हम जगत रचते हैं और शब्दों से इस जगत की सृष्टि होती है। तो यदि शब्द नहीं रहेंगे तो जगत अंधेरे में डूब जाएगा, चाहे हो न हो, हमारे लिए कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा। तो अभिनव गुप्त यहाँ पर नाट्यशास्त्र की इन दोनों कारिकाओं पर बड़ी विशद व्याख्या करते हुए शैव शास्त्र में जो प्रत्यभिज्ञा दर्शन में जो वाक तत्व का निरूपण है कि परापश्यंती, मध्यमा और वैखरी, इन चारों जो वाणी के रूप हैं उनसे ये जगत, सारी रचनाएं और सारी कृतियाँ ये निर्मित होती हैं। क्योंकि जो हम बोलते हैं, जो शब्द हम कंठ तालु आदि के व्यापार से बोलते हैं, वह तो वाक का एक छोटा रूप है और उसके जो शेष सूक्ष्म रूप हैं, जो सूक्ष्म होते हुए भी व्यापक बहुत हैं, तो जगत में वो फैले हुए हैं, उन्हीं से जगत बना है। परापश्यंती, मध्यमा और वैखरी। तो इसको फिर अभिनव गुप्त विस्तार से बताते हैं।
और शब्द सीधे चित्तवृत्ति से जुड़े हुए हैं, यह भी अभिनव गुप्त बताते हैं। तो इसलिए चित्त में जो विकार आता है, वही शब्दों के रूप में प्रकट होता है। यह वाक का जो दर्शन है, उसको स्वीकार करके नाट्यशास्त्र में वाचिक अभिनय का स्वरूप बताया जाता है। वाचिक अभिनय भाषा के द्वारा होता है। भाषा में शब्द रहते हैं, व्याकरण उसका जानना चाहिए। इसलिए चौदहवें अध्याय में भरत मुनि ने व्याकरण के विषय बताए। उन पर हम विस्तार से चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि यह तो संस्कृत व्याकरण जो भी पढ़ते हैं या अन्य भाषा भी पढ़ते हैं तो उनको बताया जाता है कि वर्णमाला क्या है, शब्द क्या है, उसमें उद्देश्य विधेय क्या हैं, कारक क्या हैं, धातु क्रियाएँ क्या हैं, ये उनको सामान्य जानकारी दी ही जाती है। अभिनेताओं को यह सब जानना चाहिए और वर्णमाला उनको अच्छी तरह आनी चाहिए। इसलिए भरत मुनि ने चौदहवें अध्याय में वाचिक अभिनय का आरंभ वर्णमाला से ही किया है और उन्होंने वाचिक अभिनय का स्वरूप अग, अगली कारिका में बताते हुए कहा कि आगम नाम आख्यात निपात उपसर्ग समास तद्धितैर्युक्त संधि वचन विभक्ति उपग्रह नियुक्तो वाचिकाभिनय। वाचिक अभिनय के अंतर्गत ये सब वस्तुएँ आती है। आगम व्याकरण शास्त्र में बताया जाता है, आगम होता है, निपात होता है, कोई वर्ण जो है वर्णागमो वर्ण विपर्ययश्च, कोई वर्ण आ जाता है, संधि करते हैं तो अन्य वर्ण आ जाता है, यण संधि में जिस प्रकार से होता है, तो वर्णों का आगम है, आख्यात क्रियाएँ हैं, निपात है, च तू ही इत्यादि जो शब्द हैं वो निरर्थक कहे जाते हैं, लेकिन वही वाचिक अभिनय में सार्थक बन जाते हैं, बहुत गहरा अर्थ देने लग जाते हैं। तो कथमप्युन्नमितम न चुंबितम तु, यह दुष्यंत कहता है कि उसका मैंने मुख हाथ ऐसा ठुड्डी पर रख कर के ऊपर उठाया और चुंबन करना चाहता था, लेकिन करते करते रह गया, बीच में एकदम से विघ्न आ गया, उसके आगे न चुंबितम तु ऐसा कह कर के रुक जाता है। तो तू की तो बड़ी व्यंजना वहाँ होती है। तो उपसर्ग है, निपात है, ये सब जो भाषा के अंग हैं। निपात के पश्चात उपसर्ग है, समास है, तद्धित है, हम सब जानते ही है, कृदंत प्रत्यय है, तद्धित प्रत्यय है, ये सब व्याकरण में बताए जाते हैं। क्रियाओं में लगने वाले प्रत्यय, संज्ञाओं में लगने वाले प्रत्यय, संधि, वचन, विभक्ति इत्यादि इत्यादि जो कुछ भी हैं, ये सब भाषा के अंग हैं। इन सबको समझ लेना चाहिए, भाषा सीखना चाहिए, उसके पश्चात वाचिक अभिनय सही हो पाएगा। और जितनी भाषाएँ नाटक में काम में आती हैं उनको सीखना चाहिए। प्राचीन काल में संस्कृत और प्राकृत ये दो भाषाएँ मुख्य रूप से थीं। प्राकृत कई प्रकार की थी। तो आगे आगे अध्याय में भरत मुनि ने प्राकृत कितने कितने प्रकार की नाटक में काम में आएगी वह सब अभिनेताओं को जानना ही चाहिए, नहीं तो वो ठीक से बोल नहीं पाएंगे संवाद।
आजकल यदि अभिनय करते हैं तो जो भाषा आजकल की है वह आनी ही चाहिए। यदि संस्कृत नाटक करते हैं तो संस्कृत अच्छी तरह आनी चाहिए, नहीं तो अर्थ समझ करके और संवाद नहीं बोलेगा तो अभिनय नहीं हो पाएगा। अगली कारिका में कहते हैं, द्विधम ही स्मृतम पाठ्यम संस्कृतम प्राकृतम तथा। पाठ्य दो प्रकार का होता है, जैसे मैंने बताया कि संस्कृत में पाठ्य हो सकता है, प्राकृत में हो सकता है। गद्य पद्यात्मक जो पाठ्य है, रेसिटेशन के लिए जो अभिनेता लेता है, जिसको कि वह संवादों में निभाता है, बोलता है, वह संस्कृत भाषा में हो सकता है और प्राकृत भाषा में हो सकता है। कहते हैं कि संस्कृत और प्राकृत के संबंध में आगे चल के हम बताएँगे। उत्तरार्ध में कहा तयोर विभागम वक्ष्यामि। फिर छठी कारिका में उन्हीं विषयों को दोहराते हैं कि ये स्वर, व्यंजन, वर्णमाला, संधि, विभक्तियाँ, नाम, नाम, आख्यात, उपसर्ग और निपात, ये सब होते हैं भाषा विधान के अंतर्गत। हमने दो प्रकार की भाषाएँ बताई, इन दोनों में भी संधियाँ भी होती हैं, स्वर भी होते हैं, व्यंजन भी होते हैं, नाम, आख्यात, उपसर्ग, निपात, ये सब इन दोनों में होते हैं। ये सातवीं कारिका तक इसमें बताया, विषय बताया गया। आठवीं कारिका से वर्णमाला बताना शुरू करते हैं। ये आपके सामने लिखा हुआ है, सभी जानते हैं वर्णमाला। हिंदी की वर्णमाला भी बताई जाती है, जो संस्कृत नहीं जानते हैं उनको हिंदी की वर्णमाला, या अन्य भाषा को जो जानने वाले हैं अपनी अपनी भाषा की वर्णमाला जानते ही हैं। थोड़ा सा यहाँ ध्यान ये रखना होगा कि संस्कृत नाटक के लिए वर्णमाला यहाँ बता रहे हैं, और आप देखेंगे कि इसमें पाणिनि ने जो वर्णमाला बताई है उससे भी कुछ अंतर है। और री और री, ह्रस्व रिकार और दीर्घ रिकार, ये दोनों तो हैं ही। री और री, ये ह्रस्व रिकार और दीर्घ रिकार, ये भी दोनों स्वर के अंतर्गत भरत मुनि ने गिनाए हैं। तो ये उनके पास जो परंपरा थी वर्णमाला की, और जो अभिनेता अभिनय करते थे पाठ का, संस्कृत पाठ का, उसमें स्वर लगते होंगे, वो जानते थे कि कैसे उच्चारण करना है। अब तो री और री का उच्चारण तो दूर की बात रह गई, अब रिकार का भी, ऋषि वाला जो री है उसका भी सही उच्चारण आजकल नहीं हो पाता है, क्योंकि मूर्धन्य है। तो मूर्धन्य में जीव जिह्वा को मूर्धा से स्पर्श करना चाहिए, तो हम लोग रिकार में उस प्रकार से उच्चारण नहीं करते हैं। राम एक ही मात्रा लगने पर जो बनता है अक्षर, या तो उसके अनुसार उच्चारण कर देते हैं। महाराष्ट्र में रा में ऊ लगा करके जो बनता है उसके अनुसार ऋषि कहते हैं। हमारे यहाँ मध्य क्षेत्र में और उत्तर क्षेत्र में ऋषि कहते हैं, लेकिन वह वास्तविक उच्चारण नहीं है, ऐसा प्रातिशाख्यों में बताया जाता है। और री और री का उच्चारण तो और भी कठिन है। प्राचीन काल में अभिनेता इनका सही उच्चारण करते होंगे, उनको सिखाया जाता होगा। इसलिए अ, आ, इ, ई, उ, री री, लिल, री, ये स्वरों में गिने गए। ए, आई, ओ, औ, ये भी स्वरों में गिने गए। इतने स्वर हैं। बाकी व्यंजन उसी प्रकार से हैं, ककार से लेके और हकार तक। ये तो सामान्य बात है। अब इसको बहुत संक्षेप में ही हम पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। पाणिनि व्याकरण जिन्होंने पढ़ा है वो सभी जानते ही हैं। घोष और अघोष उसमें बताया जाता है। वर्णों के स्थान बताए जाते हैं, आठ स्थान हैं। कंठ है, तालव्य है, जिह्वामूलीय है, ओष्ठ्य है, दंतोष्ठ्य है, ये इन्होंने गिनाए हैं। ये सब हम सभी जानते हैं। और ये सूत्र भी हैं, ये तो प्रसिद्ध हैं, ये भी लगभग उसी प्रकार से नाट्यशास्त्र में आए हैं। अकु विसर्जनीय कंठ्या, अकार क ख ग घ ङ और हकार ये विसर्जनीय और विसर्जनीय ये कंठ्य हैं। और इचु यशानाम तालु, ये पाणिनि व्याकरण की परंपरा में आता है सूत्र। और इचु य शास तालव्या, ये भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में है। इकार चवर्ग च च ज यकार ये तालव्य हैं। उसी प्रकार से ऋतुरसा मूर्धन्या, ऋतुलसा दंत्या, उपदमानीय ओष्ठ्या, उपदमानीय जो है अप अप इस प्रकार की जो ध्वनि आती है विसर्ग के पश्चात, कपि पतति, तो उसमें कपि ही पतति ऐसा उच्चारण न करके कपि पतति ऐसा ही बोलते हैं। ये जो अप की ध्वनि आती है इसको उपध्मानी कहते हैं। तो अभिनेताओं को ये समझना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो कपि पतति ऐसा वो कहेंगे तो वो अस्वाभाविक लगेगा। कपि ही पतति ऐसा बोलेंगे तो कपि पतति ये स्वाभाविक होगा, यह सहज प्रवाह में यही होगा। इसलिए हमारे ऋषियों ने भाषा का जो सहज प्रवाह है कि विद्या आलय ऐसा अलग अलग तोड़ करके बोलेंगे, यदि और अपि ऐसा अलग अलग तोड़ करके बोलेंगे तो सहज नहीं है। यद्यपि यह सहज है क्योंकि इकार के पश्चात अकार आता है तो स्वतः या की ध्वनि आ जाती है। दो आकार मिलते हैं तो दीर्घ आकार की ध्वनि स्वतः आ जाती है। तो विद्या आलय ऐसा बोलने की आवश्यकता नहीं है, संधि ही वहाँ सहज है। तो इसलिए उपध्मानी की ध्वनि भी सीखना चाहिए अभिनेताओं को, संस्कृत नाटक के अभिनेताओं को तो अवश्य ही सीखना चाहिए। अन्य भाषाओं में तो ये व्यवस्थाएँ ख़त्म हो गई, लेकिन संस्कृत में तो जो बहुत ही अच्छी परंपराएं हैं वो भी बनी हुई है और नया भी हो रहा है। इस प्रकार से उपध्मानी को बताते हैं, जिह्वामूली को बताते हैं। अह इस प्रकार की कह करोति तो कह करोति ऐसा न कह कर के कह करोति तो अह ऐसा उसमें अपने आप जुड़ जाएगा। स्वतः ही यदि आप पढ़ेंगे बोलेंगे तो ये ध्वनि आती है। तो हमारा जो बोलने का सहज प्रवाह है उसकी सहजता को ध्यान में रख करके उपध्मानी की जिह्वामूली की व्यवस्थाएं की गईं। इसी प्रकार से ए आई कंठ तालव्य, अब कुछ केवल कंठ्य होते हैं, कुछ कंठ्य तालव्य होते हैं। तो अभिनेता को बाकी लोगों को भी भाषा के बोलने में इनको समझना चाहिए कि एकार और ऐकार का उच्चारण कंठ और तालव्य दोनों से होता है तो उन दोनों का ही उपयोग उनको करना चाहिए इनके उच्चारण में तो उच्चारण सही होगा। इसलिए हमारे यहाँ प्रातिशाख्य ग्रंथ लिखे गए, वो उच्चारण सही सिखाते हैं। भाषा का उच्चारण यदि सही नहीं करेंगे तो भाषा तो मनुष्य की पहचान है और अभिनेता के लिए तो भाषा ही प्राण है, जैसा उन्होंने बताया तो इसको तो सही सीखना ही होगा। फिर अनुनासिक भी बताते हैं, यह सब वर्णों के स्थान बताए, फिर घोष और अघोष बताए, कंठ, ओष्ठ, दंत्य, जिह्वामूलीय, अनुनासिक, ऊष्म और तालव्य, विसर्जनीय, ये घोष होते हैं। और गा घा या ज झ या ट ठ ड ढ ण द ध न ब भ म यर लव, इनको घोष दूसरे मत से कहा जाता है। और क ख च छ ट ठ त थ प फ ये अघोष कहे जाते हैं। ये तेरहवीं कारिका तक विषय बताया गया। उसी प्रकार से कंठ तालव्य और संव्रत और विव्रत इनका स्वरूप बताते हैं। इस प्रकार से स्वर और व्यंजन का स्वरूप बताते हैं, उपसर्ग और निपात का स्वरूप बताते हैं, नाम आख्यात संधि और विभक्ति इसका भी स्वरूप बताते हैं, समास भी समझना चाहिए। इस प्रकार से भाषा के व्याकरण के जितने विषय हैं वो संक्षेप में भरत मुनि ने यहाँ बता दिए। भले ही अभिनेता जो हैं वो कहीं से पढ़ कर के तो आए ही होंगे, कुछ तो पढ़े लिखे होंगे ही, नाट्य दल में यदि आए भी हैं और कुछ तो वो जानते ही होंगे, लेकिन फिर भी इसको एक बार दोहरा देना चाहिए शास्त्र में, क्योंकि वाचिक अभिनय में तो इसको दृष्टि में रखना बहुत ही आवश्यक है। तो छह कारक जानने चाहिए, संप्रदान आदि विभक्तियाँ जाननी चाहिए और नाम आख्यात ये सब जानना चाहिए, निपात को भी जानना चाहिए। अट्ठाईसवीं कारिका तक ये सब विषय बताए गए। और कुछ बातें बहुत रोचक और नवीन हैं कि पाणिनि का जो धातु पाठ है उससे भिन्न भरत मुनि के सम्मुख धातु पाठ कदाचित है। कहते हैं पंचशत धातु युक्तम, पाँच सौ धातुओं से युक्त पाठ्य होता है। कम से कम पाँच सौ धातुओं का प्रयोग नाटकों में जो अभिनेता बोलते हैं उसमें हो जाता है। यह बड़ी बात इसमें, इतना विस्तृत इसका वो है। यद्यपि संस्कृत भाषा में और भी धातुएं हैं, दो हज़ार हो सकती हैं, लेकिन इनका पाँच सौ का उपयोग करते ही हैं। और पांच विध, पांच कोटियां इसमें नाम, धातु, आख्यात और उपसर्ग ये हुआ करती हैं। तो इन सबको भरतमुनि संक्षेप में आरंभ में बताते हैं और निपात का भी स्वरूप यहाँ विशद रूप में बताते हैं, विभक्तियों का भी स्वरूप यहाँ विशद रूप में बतलाते हैं। ये सब चूँकि विद्यालय के पाठ्यक्रम में भी बताया जाता है, इसलिए हम इसको विस्तार से नहीं ले रहे हैं। धन्यवाद।